नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चनल UPSC IS एक्जाम में आज मैं करदम रहा आपका दोस्त लेका है आपके लिए रोज की तरह दा हिंदू एडिटोरियल एनालेसिस हिंदी के अंदर आज की तारीक है 20 अक्टूबर 2018 हफ़ते का लास्ट दिन है सैटरड़े और हम कहते हैं वी बिलिव इन डिलिवरिंग एक्सेलन्स तो देखिए हमने आपके लिए हिस्ट्री जोगरोफ एकोनोमी एन्वार्मेंट एथिक्स अर्ट इंकर्चस साइंस और टेक्नोलजी पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशन के नौ सब्जेक्स को प्रेलिम्स और मेंस बूनों की एक साथ उसे के इसी तैयारी के साथ बना है तीन सो आज के राइप प्रेम के अंदर तीन सो बचास लेक्टर्स जिसके साथ आपको मिलती है डीटेल पीडिएफ जिसको आप तीस अंलाइं टेस्ट सिरीज के साथ अपने नौलेज को टेस्ट कर पाएंगे 2019 की UPSC की मेंस एक्जामिनेशन तक इसकी वैलिडिटी रहेगी और मंथली करेंट अफेर का दूज आपको हर महीने मिलता रहेगा तिल 2019 मेंस एक्जामिनेशन Unlimited Time Revision is possible, there is no restriction, there is no hidden terms and condition and here we guarantee that कि आपके आसपास हो रहेए offline classes के मुकाबली ये एक बहुत ही बैटर और बढ़िया डील है, ये कॉर्स आपको मिल सकता है सिर्फ हो सिर्फ 3999 रुपे के अंदर inclusive of all the taxes and charges लेकिन कैसे इस एडिटोरियर के अंत के अंदर पूछेगे question का answer आपको नीचे comment section में देना है और description में दिये गए mobile number पर call करकी coupon code प्राप्त करना है, coupon code प्राप्त करते ही www.upsis.exams.com पर जाके आप अपना नाम, mobile number email address देनी के बार, payment gateway के अंदर यहाँ पर जो tap मिलेगा, आपको coupon code का वहाँ पर coupon code apply करके, इस course को 3999 रुपे में प्राप्त कर सकते है, तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरहीं से यह video lecture चलने वाला है, रॉडब आपको वीडियो, it determines that कि आज के मतर से हम शुरुवात करेंगे, इस अपर motivational photo of the day, then we will see the vocabularies, the meanings, from the Hindu newspaper, जो आपके writing skills को improve करने के लिए आपके मदद करेंगे, then we will focus on the आज का घ्यान, that we call as fun fact जहां पर इंडिया के संदर्ब में connect होने वाले current affairs के topics यहां पर लेके आते हैं, दोख मुद्दे हैं यहां पर आज डिसकस कर निकला है, and then we will focus on the articles of the newspaper, जहां पर editorials में पहला है, keep the peace on sabri mala, तो यह क्या मसला है, और क्या जो है नतीजा निकल कर आए, और इसके ऊपर जो है, ए मजाती या प्रजाती के लोगों को enhance or influence करने की कोई भी कोशिश नहीं है, लेकिन एक समझने के जरीये से देखेंगे, कि यहां यहां पर यह चीजे जो होगी, तो क्या impact इसके अंदर देखने को मिलेंगे, और इसी के साथ देखेंगे, तालिबान सर्ज तो यहां पर जो एक question answer session जहां पर किछले editor में पूछेंगे question का answer और एक नया सा question देखेंगे, तो let's see the motivational quote of the day, जहां पर किया जाता है, कि if you don't see yourself as a winner, then you cannot perform a winner, अब आपका जो dream है, कि UPSC crack करनी है, या फिर IIS IPS बनना है, IRS तो आपको हर सुवे उठते ही, जब अपने आपको देखते है, तो देख अपने आपको इस पोस्ट में उस वर्दी के अंदर आप अपने आपको देखिए, उस tag के साथ अपने आपको देखिए, अपने नाम के आगे, अपने नाम के पीछे उन तीन शब्दों को लगा के बोलिए, कि मैं हूँ वो जो आप बनना चाहते हो, तो इसी के साथ हर बार मैं कहना चाहता हूँ, कर दिखाइए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा, खुद पर भरोसा रखिए, बुलंदिया सर जरूर होगी, आगे बढ़ते और देखते हैं, वाकिबलरी जहां पर जो है इन शब्दों को उलट-उलट करके, आप अपने ऐसे और आंसर राइटिंग में इस्तिमाल कर सकते हैं, इग्नौर के लिए आप कंदॉन वर्यूस सकते हैं, कॉंकर के लिए आप सर्माउंट वर्यूस कर सकते हैं, कलाउमनी के लिए आप अबलोकी वर्यूस कर सकते हैं, यूनियन के लिए आप सॉलिडिरिटी वर्यूस कर सकते हैं, अन य मिक्की के लिए आप इल्कुरिट इस वर्डीउज कर सकते है और पूलिश ली के लिए ब्रेबर वर्ड र्यूज कर शकते हैं गया इनको इस्तमा जरूर करें नोट जो थी वो रिसेंटली चर्चा में थी लेकिन ICICI Limited जो है ये खोली ओंड सबसीडरी है 1994 के अंदर बनी हुई यहाँ पर Industrial Credit and Investment Corporation of India जो है वो 1955 में आथा ये बहुत ही चौका देगा आपको क्या ये इतना पुराना है जी हाँ ये बहुत ही पुराना है और ये एक joint venture है World Bank के साथ Government of India का और representative of the Indian industry यहाँ पर जो यूनियन है वो बनती थी इससे बनी थी ICICI यानि की Government of India, Indian industry और World Bank के एक million से बनी ICICI तो ये एक limited company उस दोर में हुआ करती थी जो एक banking किसम का काम करना चाहती थी The principal objective was to create a development financial institution from providing medium term and long term project financing to Indian businesses Recently ये RBI के कारण आ गई एक तरीके के current affair के अंदर यहाँ पर appoint किया गया शंदीब बक्सी को as a managing director and the CEO of the private sector lending ICICI bank तीन साल के लिए अब ये जो प्रशन था वो कौन बनेगा करण पती के अंदर भी पूछा गया था उसके पहले थी चंदा कोचर और उनके उपर charges थे नेपोटिजम और conflict of interest के उनके husband और उनकी firm को बहुत ही जादा यहाँ पर liberal तरीके से treat किया गया ऐसे तरीके के और back के एक बहुत ही उचा आला होदी पर पहुंचने के बाद अगर आप family और अपने blood relation को और related parties को अगर आप थोड़ा जादा प्रेफरेंस देते हो being a CEO या managing director तो ये किताबों और काईदों के खानून के अनुसार आप जो है अपनी पदवी के साथ गद्दारी और बेमानी कर रहे हो तो ऐसे charges के कार चार अक्टूबर को अपने tenure को खतम करने से पहले इतना ही नहीं कि उन्होंने सिर्फ ICICI private sector bank से अपना इस्तिफा दिया बलकि उन्होंने सारी subsidiaries banks के अंदर जो वो काम करती थी यहां पर इस्तिफा दिया including ICICI securities ICICI long bars वगेरा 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 where she had sought reappointment as the chairperson अब यहां पर जो है दूसरा current affair है वो उत्तर प्रदेश के साथ करने करता हुआ उत्तर प्रदेश की cabinet officially यहां पर जो है अलहाबाद जिस कौम कहते है जिसको कई लोग इलहाबाद के नाम से भी pronounce करते है उसको धिनांग renew करके उसके नाम को rename करके अब रग दिया गया है प्रय लालुदीन तगलत सोलावी सेंचुरी के अंदर एक बार विजिट पर गए थे यहां पर तो इस चगा का नाम उस समय पर था प्रयाग राज गंगा यमुना और सरस्वती नदी यहां पर मीट करती है तो यहां पर जो है इसको पहले इलहाबाद नाम दिया और यहां पर उन इलहाबाद से कनवर्ट कर दिया अलाबाद लेकिन अलाबाद में आज भी कई लोग इसको प्रयाग राज प्रयाग इलहाबाद और अलाबाद के नाम से जानते हैं अब जो है उत्तर प्रदेश की बड़ी से बड़ी कॉंसिट्विंसी जो है वो भी पढ़ती है प्रयाग प्रयाग राज के अंदर तो यहां पर यूपी के अंदर है हाल में भाजबा की सरकार और वहां के जो चीफ मिनिश्टर है वो पूरे भारत के अंदर बहुत जादा प्रचलित है योगी आदित्यनाद तो इन्होंने जो है गंगा यमुना और सरस्वती के इस पावन तट के संगम को जो है जिसको प्रयाग कहते है उनका नाम रख दिया है प्रयाग राज पूरे उत्तरप्रदेश में पूरे भारत में और जो भी सेक्वरिस्ट लोग है उन सभी लोगों ने इस चीज की प्रशंसा की है तो यहां पर कोई कास्टीजम वाली बात नहीं आई है यह ब यहां पर गूगल को भी बता दिया गया है कि वह अगर को प्रयाग राज सर्च करे मैत के अंदर तो आप अलाजबाद दिखाईए अलाबाद जो है अलाबाद में रहने वाले कोई भी सर्च करे तो यहां पर जो है एक नोट आप दिखाईए कि अलाबाद हैस बीन कर दिया गया है अब यहां पर देख सकते हैं आप काफी महिला है जो है उस सेव सबरी माला के साथ चल रही है अब जिन जी लोगों को इस पूरे मसले के बारे में पता ही नहीं है उनके से लिए हम बैग्राउंड से शुरू करते हैं केरला इस साल बहुती जादा जो है न्यूज में रहा है फ्लेट के कारण उससे पहले जो है फाइनेंशियल कमिशन का जो टैक्सिस के साथ डिस्टिबूशन था 32 से 42% कर दिया लेकिन फिर करने में बहुती कम मिलता है इसी कई मुद्दों के ऊपर करने वाले चीफ चर्चा में रहे थे तो केरला इस 2018 में एक पीक सर्च टॉपिक बना था अब यहां पर सबरी माला क्या है यहीं बताते हैं सबरी माला एक टेंपल है जहांपर लोड अयप्पा जिसको कार्थी के न है उनके कई सारे नाह में मुर्गन भी है उसी के साथ बिलों करता हुए एक सबरी माला टेंपल है अब यह टेंपल एक फॉरस्ट एरिया के अंदर आता और यहां पर जो है कुछ रीती रिवाज है प्रतिबंध है या फिर आप कहें कि एक ट्रेडिक्शन चल रहा है पच्पन साल के बाद की जो महिला है वो आ सकती है अब यहां पर यह लॉजिक क्यों लगाया है यह समझते है रिलीजियूसली इसका मतलब क्या है थर्टीन से प्यूबर्टी स्टार्ट होती है लेकिन कुछ गर्स की प्यूबर्टी यह जो हो 15 या 16-17 साल की अंदर भी स्ट अब यहां पर इसके क्राइटेरिया में दस साल इसको प्रायटाइड़ केटेगरी में रखा है और किसी की जो मैनोफूसली की एज है वो 40 साल में शुरू होती है एक दो 3 साल भी चलती है अब यहां पर इसके रिगार्डिंग कुछ लोगों ने जो सुप्रिम कोट के अंदर प्याय दर्ज करा ली और यह कहा कि यहां पर राइट ऑफ फ्रीडम है स्पीच है हमारे फंडामेंटल राइट्स है कि पहले जो जब हमारा कंस्टिशन बना तो एक कॉमेडिटी थी जिसको घांदी जी हरीजन कहते थे तो ऐसे शेडियूल हमने कंडिशन्स रखी वी किसी को भी किसी वी टैंपल में जाने से कोई नहीं रोक सकता फिर ऐसी वैसी सारी हमने जो भी पुरानी टंप्सन कंडिशन्स थी उनको निकाल फेका लेकिन यहां पर यह चीज 72 सालों के बाद आजा दी कि यहां पर आई कि सबरीवाला टैंपल म आइस, क्वाला में जा सकता है कोई बी का मतलब है कि 10 से 55 साल की महिला ओपी जा सकती है अब यहाँ पर अलग-अलग religion के साथ compare करके देखते हैं सबसे पहले तो देखते हैं Islamic religion के साथ Islamic religion में कहा गया है कि male can marry four women यानि कि चार बार शादी कर सकते हैं चार अलग-अलग महिलाओं के साथ अब समझ यह कि आगे आने वाले समय के अंदर सुप्रीम को डेसी notification लाता है या फिर ऐसा लोग असार कर देता है, ऐसा बोल देता है, वर्डिक देता है कि बहीं चाहे हिंदू हो, मुस्लिम, हुसीख हो, इसाईग हो, एक ही शादी पर विजिमल है तो यहाँ पर कि अब मुस्लिम लोग जो है, वो इसके साथ contradict नहीं करेंगे, Islamic rules करेंगे, that would be a question mark इसी के साथ जो है, हम बात करते हैं, सिख संप्रदाय के बारे में अब सिख संप्रदाय के अंदर जो है, वो rule है कि आप जो है अपने सिर को, यानि कि जब बाल आपके नहीं दिखने चाहिए, सिर को ढखके मेल वर्शिप करने जाएंगे और इसी के अंदर, अब main provision तो यह है कि आपके कान भी ढखके होने चाहिए और महिलाओं के लिए तो यह strict है कि आपके बाल भी न दिखे, आपके कान भी न दिखे अब यह जो है आप the very holy place अमरित सर के विजिट के उपर जाएंगे तो अगर आप दूसरी community को belong करते और वहाँ पर विजिट करने के लिए जाते तो भी आपको वहाँ के volunteer समझाएंगे कि जब आप पावन गर्ब गुरु मंदिर के अंदर जाए गुरु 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 सहाप की यहाँ पर जब आप मत्था टेकने के लिए जाए तो आपको जो है अपने बाल धक लेने हैं सिर के उपर जाए को बी फगड़ी ना पहने तो कपड़ा पहनले टोपी जैसी चीजह्त आती है वह पहनले लेकिन आप अपने बाल जो हो माने कान अगर खुले भी रहąda जाते हैं तो भी कोई बाती है लेकिन बाल जरुँ से बालने यह जोय सब्सक्राइब कहँआ है अब कही कोड आने हैं सब्सक्राइब कोड्य की रहा है अभी यहां पर जो है लोकल यहां पर जो प्रोटेस्ट हो रहा है वह यह है कि आप इस एज ग्रूप की महिलाओं को यहां पर जाने नहीं दे सकते तो यहां पर जो है प्रोटेस्ट अलग-अलग महिलाओं के दोरा हो रहे हैं 500 मिटर की जो रेंज होती है वहां से ही जो है इसको रोक दिया जाता है इसके जो वर्डिक्स आये है सुब्रीम कोट के दोरा उसको यहां पर वैल्यू नहीं दी जा रही है यह जो है वह एक्टिव तो यहां पर ऐसे भी एक्टिविस्ट आते हैं जो यहां पर चेक करना चाहते है कि क्या वो दस से पचास साल की एज के अंदर है उनको जाने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है स्टेट गवर्मेंट कहती है कि जन्यून डिवोटीज को आने देना चाहिए ड्रामा करने के लिए और टेंशन बढ़ाने के लिए जो आ रहे है उसको रोक लेना चाहिए और यहां पर जो है सुप्रीम कोट को कहा जा रहा है कि आप रिव्यू करें अपने पिटिशन को और जाते हैं रिलीजिन माइटोलोजी जो है उसको यहां पर किसी भी तरीके से हाम या इंडेंजर न करें जैसे की वीडियो और इस आटिकल की शुरुआत के अंदर मैंने आपके साथ डिसकस किया आगे बढ़ता है दूसरे एडिटोरियल के ओपर मैप में देखिए यह हमारा हिंदुस्तान हमारी शान और इसी के बाजू में पाकिस्तान और उपर से टच करता हुआ अफगानिस्तान यहां पर जो है एक जगा पर इसका कपिटल काबूल दूसरी और पाकिस्तान के काफी करीब और वरे डेंस एरिया जो है पाकिस्तान का वहां पर है कंदाहार तो पॉलिटिकल मीटिंग हो रही थी, गवर्नर के कमपाउंट के अंदर, सदन के अंदर, थवसले को यहां पर काफी लोगों को मार दिया गया, अब समझ यह जो ऑफिशियल लोग थे, सरकार के उनको ही मारा गया, गार्ड कर रहे थे जो इन लोगों को, इनको नहीं मारा गया, अफगानी मिलिटरी के लोग भी थे, दूसरी और यूएस के ट्रॉप्स भी थे, अब यहाँ पर तालीबानी जो है, यह हर तरहा से जो है, वो मुश्कीले खड़ी कर रहे हैं, सरकार के खिलाफ और इलेक्शन के खिलाफ, अब यह तालीबानी ऐसा कर क्यों रहे हैं, और यह पीछे का रहसी क्या है, यह समझी है, तालीबानी जो है, जिसको हम मिलिटन्स बोलते हैं, तो यह लोग जो है, वो नहीं चाहते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से सरकार चले और यह सरकार चले, इनको जो है, अलग तरीके से हुकम करना है, हुकमनात चलानी है, और यहाँ पर जो है दूसरी और यह अटेक कर रहे हैं, काफी attacking है, जरासर भी defensive नहीं है, दूसरी और यह यूएससे डरते हैं, कि यूएससे इतना powerful है, कभी भी यहाँ पर आके जैसे इरान को साफ करके चला गया था, इराक को, उसी धरीगे से यहाँ पर भी आके साफ करके चला जा सकता है, सब को खतम कर सकता है तो यहां पर यह यूएस को यूएस वालों को कहीं पर भी कोई नुकसान नहीं कोचा था कंदाहर का गवर्नर का आफिस जो था वहां पर मिलिटन्स ने हुमला किया और यहां पर डैपुटी गवर्नर और एम्बेसेडर ऑफ यूनाइटे रवल मिरात और जो अब्दुल मौमीन थे जो कंदार इंटेलिजन्स चीफ थे और जो अब्दुल रजीक जो पुलीस चीफ है कंदार के उनको मार दिया गया अब यहां पर जो है अफरात अफरीक का महौल है जलमाई वैसा को भी टार्गेट किया गया था जो गवर्नर है लेकिन उसकी है के रिलेटेड कोई कॉन्फिलिक्टिंग रिपोर्स आ रही है फाइनल नहीं है कि वो जिन्दा है मर गया है मरे है या फिर मरने की ताबात पर है रजीक को यहां पर मार देने से जो एक काफी पुलीस कमांडर और ऐसे पारफुल पुलीस कमांडर थे सदर अफगानिस्तान रिजन के अंदर जिन से काफी तालीबानी थर थर दुरूचते कापते थे लेकिन अब जो तालीबानीस काफी बोल्ड और और जादा अट्रैक्टिवली अटेकिंग मोड में है यूएस के साथ पंगा नहीं लेना है और लेकिन जैसे जैसे इलेक्शिंस नजदीक आते इले सिला कायब है तालीबानीस क्या कहते है हमें यहां पर सरकार नहीं चाहिए और अगर सरकार है तो हमें इस तरीके से सरकार नहीं चाहिए इसी लिए जो है डेवलपमेंट ग्रोथ इनकी जो पूरी लाइफस्टाइल है यह सब इतना जादा यहां पर तकलीफ के अंदर है जल साल से जो ये सिलसिला कायम है उसको खतम करने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान को भी यहाँ पर कहा गया कि आप भी कुछ करे लेकिन यहाँ पर तालिबान को रोकना है यूएस को तो उसको अफगानिस्तान की मिलिटरी को पावरफुल बनाना होगा उनको एमपावर करना होगा तब जाके जो है सिलसिला शांती यह बनाया जा सकता है कंदार अटेक सजेस्ट करता है कि यह जो है तालिबानीस बहुत स्ट्रॉंग है और यूएस और अफगान की गवर्मेंट अफगान की आर्मी को मिलके इसको स्वाल करना होगा या तो अटेक करो या फिर कॉम्यूनिकेट करो या फिर जो है यह ऐसे ही चलता रहेगा अब जो है तालिबानीस की अगर सेंट्रल जो इनकी मेंटालिटी है उनको समझ लिया गया तो इस पूरे इश्यू को जो है वो शाथ किया जा सकता है वन-to-one कॉम्यूनिकेशन का मतलब होता है कि बाइलेटरल कॉम्यूनिकेशन दोनों के चीफ लीडर्स और इनकी गुरूपस अगर आके मिलेंगे एक दूसरी के साथ कुछ वादे जो है तालिबान ने किये थे उन्होंने निभाए है कि भई रमजान के महीन हो एद हो ऐसे टाइम पीरिट के अंदर ये गोलिया नहीं चलाएंगे तो ये भी जो है वो अपनी जुबान के पक्के है और इरादों के भी पक्के है तो अब इनकी जो साइकोलोजी है अगर उनको समझा जाए तो अफगानिस्तान भी जो है वो शान्ती और अमन की दिवारे बुन सकता है अब आगे बढ़ते हैं इस एडिटोरियल लेंदर इतना ही है पिछले एडिटोरियल में पूछा था वर्ल्ड एक डे 2018 की थीम सही जवाब Protein for Life मंजे कुमार और फैजान खान ने जवाब सही दिया था इनके नाम यहाँ पर आया है अगर आप भी पूछेगे question का सही जवाब दोगे तो आपका भी नाम यहाँ पर प्रकाशीत होगा और coupon code मिलेगा description के अंदर दियेगे मोबाइल नबर पर call करने के बात जिससे की वीडियो को discounted rate के उकर आपको मिलेगा तो देखे आज का प्रस्त है स्वास्त भारत यात्रा अब यह national campaign launch हुआ है which purpose के लिए safe food, healthy drink, hygienic locality or secure traveling नई सी बात है जरू से पता करके comment में जवाब दीजिएगा अगर आपने वीडियो और explanation पसंद आई है तो वीडियो को like करे, share करे और comment करे, पुछेगाए question और कोई भी topic के उपर अगर आप वीडियो चाहते हैं तो channel पर नए होने का मतलब है चैनल को subscribe नहीं किया और आपकर आप वीडियो को notification नहीं मिला इसका मतलब है आपने bell icon को touch या button को click करके नहीं देखा कि वो लाल में से black में convert हो सकता है घलकी फिल के जादू से, thank you दोस्तों जैहिन, भारत मादा की जैए, वंदे मातरम